रिलाइंस जियो की बाचाहत को जोरदा जटका लगा है चेलीकॉम रेगुलेटरी अथोर्टी अफ इंडिया की रिपोर्ट के मताबिक दिसंबर माह में एक करोड बीस लाख यूजर्स ने रिलाइंस जियो से दूरी बना ली है जबकि इसी दोरान एटल से 4,75,000 नई यूजर्स जुड़े हैं जबकि बोड़ फोन आइडिया की यूजर्स संख्या में 16,14,000 की गिराबट दर्ज की गई है वहीं भारती संचार निगम लिमिटेड यानि की BSNL के यूजर्स बेस में 11,00,000 का इजाफा हुआ है ऐसा दावा किया जा रहा है कि महेंगेर वीचार्ज की वज़े से 1,29,000,000 यूजर्स ने जियो का साथ छोड़ दिया है हाला कि जहां जियो की संख्या घटी है वहीं दूसरी तरफ HL और BSNL का यूजर बेस बढ़ गया है दावा किया जा रहा है कि जियो की तरफ से inactive subscribers को हटाया गया है जिसकी वज़े से mobile users की संख्या में गिरावट दैश की जा रही है वता देख VLR नाम की चीज होती है जिसका full form होता है visitors location register ये active subscribers का level होता है जो किसी network provider की revenue generation की क्षमता को दर्शाता है साधारन शब्तों में कहें अगर आपके पास Airtel और Gio दोनों के sim है और Airtel का VLR ratio 98% है तो आप 98% समय Airtel का sim इस्तमाल करेंगे ऐसा माना जाता है कि जिसका VLR अच्छा होता है तो आने वाले दिनों में वो अच्छा करेगी